Hello friends, welcome to my channel high level computing. मेरा नाम नटराज है। दोस्तों, आप लोगों ने इमेजेस में या फिर वॉलपेपर्स में देखा होगा, एक बड़ा सा झील होता है। उस झील के उस पार एक ब्यूटीफुल टेंपल होता है और उस टेंपल के पीछे एक बड़ा सा पहाड़ और उसमें एक झरना बह रहा होता है। आज मैं आपको उसी प्लेस दिखाने के लिए आया हूँ। हालांकि अब बारिश नहीं हो रही है, इसीलिए आपको यहाँ पर झरना नहीं दिखेगा। दोस्तों, आज हम Karnataka राज्य के Bagalkot district के Badami तालुक में Bhootnath Temple को एक्सप्लोर करने के लिए आए हैं। दोस्तों, अगर आपने मेरा पिछला वीडियो देखा है तो उसमें मैं Badami केव्स को एक्सप्लोर करते करते उस बड़े से पहाड़ के नीचे अगस्त्या लेक और Bhootnath Temple को भी दिखाया था। आपको Bhootnath Temple तक जाने के लिए ये जो पार्किंग एरिया है, इसके साइड में जो मस्जिद आपको दिखाई दे रही है, उसके साइड में एक छोटा सा रास्ता है। उसमें से हमें जाके छोटे-छोटे गलियों में होते हुए उस टेंपल तक पहुंचना होता है। अगर आप लोग कार लेके जा रहे हैं या फिर अपनी व्हीकल लेके जा रहे हैं तो आपको मार्केट रोड से जाना पड़ेगा। अगर आप लोग बाय वॉक जा रहे हैं तो ये रास्ता आपके लिए सबसे बेहतर रहेगा। और ये जो रास्ता है Badami के दूसरा जो पहाड़ है उसके नीचे है। उस पहाड़ के नीचे म्यूजियम भी है, उसको मैं बाद में दिखाता हूँ। पहले हम जाके Bhootnath Temple को एक्सप्लोर करते हैं। जैसे ही आप लोग उस रास्ते में आगे बढ़ते हैं तो आपको राइट साइड में अगस्त्या लेक दिखाई देगा। दोस्तों, ये जो लेक है ये मैन मेड लेक है, ये कोई नेचुरल लेक नहीं है, या फिर आप लोग यूं कह लीजिए ये एक प्रकार का डैम है। यहाँ पर पानी को रोका गया है। देखिए, आप लोग इस बांध को देख सकते हैं, यहाँ पर इस तरह के बांध बना के इस पानी को रोका गया है। जैसे ही हम थोड़ा आगे बढ़ते हैं तो हमें Bhootnath Temple दिख जाता है। और यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पर एक छोटा सा मंदिर भी है और यहाँ पर कुछ लोग भी बैठे हुए हैं। आपको यहाँ पर कुछ खाने पीने के चीज़ें या फिर ठंडे बॉटल भी यहाँ पर इनके पास मिल जाते हैं। देखिए, पानी के साइड में Bhootnath Temple हमें कितना अच्छा यहाँ से दिखाई दे रहा है। ये सब पानी जो है ये सब बारिश का पानी है, ये कोई नेचुरल लेक नहीं है। जो भी पानी बारिश में पहाड़ों के ऊपर से गिर के आती है उसको बस यहाँ पर रोका गया है। दोस्तों, यहाँ के लोग इस पानी को मेडिसिनल वाटर मानते हैं। यहाँ पर जंगलों में कई प्रकार के जड़ी बूटियाँ होते हैं। जब भी पानी इनके थ्रू बह के नीचे आती है तो वो अपने साथ मेडिसिनल प्रॉपर्टीज भी लेके आती हैं। बहुत सारे लोग इस पानी को बोतल में भर के घर ले जाते हैं। देखिए, अब हम Bhootnath Temple तक पहुंच चुके हैं। आप यहाँ के ग्रीनरी भी देख सकते हैं।
और यहाँ पर भी जो टेम्पल्स है बहुत अच्छी तरह से बने हुए हैं। और ये जो टेम्पल का अपर साइड आप लोग देख रहे हैं, ये Dravidian style में बना हुआ है। यहाँ पर भी कुछ टेम्पलों में पूजा नहीं होती है, क्योंकि कई सारे मूर्तियाँ यहाँ पर भी टूटे हुए हैं और लोग भी यहाँ पर बहुत कम ही विजिट करते हैं। Badami केव के पास खड़े होकर देखने पर ये टेम्पल बहुत अच्छा दिखता है, इसीलिए लोग बस वहीं पर खड़े होकर इस टेम्पल को देख के चले जाते हैं। हर कोई यहाँ पर विजिट नहीं करता, लेकिन यहाँ पर भी देखने लायक चीज़ें बहुत हैं, लोग उन चीज़ों को मिस कर जाते हैं। देखिए, ये भी एक टेम्पल है और इसके सामने नंदी का मूर्ति आप लोग देख सकते हैं। और ये Bhootnath का टेम्पल है, ये यहाँ का मेन टेम्पल है। यहाँ पर एक शिवलिंग है। दोस्तों, ये जो टेम्पल का बेस आप यहाँ पर देख रहे हैं, ये कभी नहीं डूबता, क्योंकि जैसे ही पानी यहाँ तक पहुँचता है तो डैम के उस पार से जो भी एक्स्ट्रा पानी रहता है वो बह के बाहर चला जाता है। और आप जो सामने वो डैम का आउटलेट जो देख रहे हैं, उससे भी थोड़ा हाइट में इस टेम्पल का बेस है। और समर के सीजन में यहाँ पर पूरा पानी लगभग सूख ही जाता है। अब चलिए इस Bhootnath Temple के पीछे हमें और क्या-क्या चीज़ें देखने को मिलते हैं, थोड़ा एक्सप्लोर कर लेते हैं। यहाँ पर देखिए, इतने बड़े से चट्टान के ऊपर यहाँ पर हमें कई सारे और भी मूर्तियाँ देखने को मिल जाते हैं। जैसे कि आप लोग यहाँ पर नंदी और शिवलिंग के साथ-साथ कई सारे टेम्पलों के कलाकृतियाँ भी देख सकते हैं। और ये जो चट्टान है बहुत बड़ा चट्टान है। पहले लोग इस पर चढ़ा करते थे, ऊपर चढ़ के इस अगस्त्य लेक के अंदर छलांग भी लगा करते थे, लेकिन ये बहुत डेंजरस काम है, इसीलिए अब आर्कियोलॉजी डिपार्टमेंट ने ऊपर चढ़ना बंद कर दिया है। इस बड़े से पत्थर के ऊपर हर जगह पर कार्विंग किया गया है। जैसे कि आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पर विष्णु जी के कई अवतारों को दर्शाया गया है। यहाँ पर उग्र नरसिंह है, गणपति जी है, ब्रह्मा विष्णु महेश्वर हैं और विष्णु जी के वराह अवतार को भी आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। यहाँ पर दोनों चट्टानों के ऊपर भी आपको carvings देखने को मिल जाएंगे। और बीच में आप लोग ये जो स्पेस देख रहे हैं, ये ऊपर चढ़ने वाला रास्ता था। फिलहाल अभी आर्कियोलॉजी डिपार्टमेंट ने इसको बंद करके रखा है। चलिए अब और थोड़ा आगे चलते हैं और देखेंगे हमें क्या-क्या मिलता है। थोड़ा ऊपर चढ़ते ही हमें पीछे का पहाड़ बहुत अच्छा दिखने लग जाता है। अगर तेज बारिश होती है तो इस पहाड़ के ऊपर से झरना बहने लग जाता है। और आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, इस चट्टान के नीचे भी यहाँ पर एक टेम्पल को बनाया गया है।
दोस्तों, अगर आप लोग Badami एक्सप्लोर करने के लिए आते हैं तो आपको लगभग दो दिन तो यहाँ पर रहना ही पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पर देखने के लिए बहुत सारे प्लेसेस हैं। अगर आप लोग सिर्फ केव देख के चले जाते हैं तो आप बहुत सारे प्लेसेस को मिस कर सकते हैं। देखिए, अब हम इस चट्टान के पीछे आ चुके हैं और यहाँ पर भी आपको एक temple दिख जाएगा। ये विष्णु जी का temple है। विष्णु जी यहाँ पर शेष शयन के ऊपर सोए हुए हैं और आप यहाँ पर विष्णु जी के कूर्म अवतार, वराह अवतार से लेके कल्कि अवतार तक टोटली दस अवतार को यहाँ पर देख सकते हैं। हम्पी के जैसे ही यहाँ पर आपको हर जगह पर temple ही temple दिख जाते हैं, लेकिन उनमें से बहुत सारे temple खराब हो चुके हैं, हमलावरों ने उनको तोड़ दिया है। इसीलिए बस कुछ ही टेम्पलों में आज भी पूजा जारी है। अगर हम बारिश के सीज़न में यहाँ पर आते तो वो जो ऊपर के पहाड़ हैं उनके ऊपर से झरने गिरने लगते थे। अब देखिए, सामने हमें कुछ गुफा के जैसा कुछ दिखाई दे रहा है। वहाँ पर जाके देखेंगे वहाँ पर अंदर में क्या है। देखिए, यहाँ पर गेट भी लगा हुआ है ताकि कोई अंदर ना जा पाए। शायद अंदर बहुत बड़ा केव है और यहाँ पर एक मूर्ति भी है। अगर हम अंदर जा सकते तो हमें पता चल जाता था कि वो मूर्ति किसकी है। देखिए, उस मूर्ति के सामने अगस्त्य लेक हमें कुछ इस तरह से दिखाई देता है। दोस्तों, ये जो Bhootnath है वो शिवजी का ही दूसरा नाम है। और आपको ये Bhootnath Temple का वीडियो कैसा लगा हमें ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। अगर आप लोग मेरे चैनल पे नए-नए आए हैं तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आपको Badami से रिलेटेड सभी वीडियोस इसी चैनल में मिलेंगे। देखिए, वो जो सामने वाला पहाड़ अब जो आप देख रहे हैं, नेक्स्ट वीडियो हम वहीं के बनाने वाले हैं और वो वीडियोस भी आपको इसी चैनल पे मिलेंगे। दोस्तों, अगर आपको इस Bhootnath Temple के बारे में कन्नड़ा, इंग्लिश और हिंदी लैंग्वेज में कुछ जानकारी चाहिए तो आप इस वीडियो को पॉज करके इस बोर्ड को पढ़ सकते हैं। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद। Thanks for watching.